नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक छोटी सी कहानी जो मुझे सोशल मीडिया पे मिली उसे सुना रहा हूँ। ध्यान से सुनिएगा, आप सबकी चारों आंखें खुल जाएगी। रमेश अग्रवाल की एक फैक्ट्री थी जिसमें वो मास्क, सर्जिकल ग्लोव्स के पचास हज़ार पीस का उत्पादन करते थे। उनके बनाए पीस की लागत बीस रुपये आती थी, जिसे वो पच्चीस रुपये में बेचते थे और करीब पच्चीस लोगों को रोजगार देते थे। ऐसी ही एक फैक्ट्री डेविड की अमेरिका में थी, जिसमें वो एक लाख पीस बना लेता था। उसकी लागत तीस रुपए की थी। डेविड अमेरिका में दस लोगों को रोजगार देता था। ऐसी छोटी छोटी अनेक फैक्ट्रियाँ विश्व के अनेक हिस्सों में थी, जो हजारों लोगों को रोजगार देती थी। पर फिर एक दिन चीन में जिंगजांग नाम की एक व्यक्ति ने चीन की सरकार की मदद से एक विश्व का सबसे बड़ा ऑटोमेटिक प्लांट लगाया, जिनमें 80 मजदूरों के माध्यम से झिंगजांग एक महीने में 50 लाख पीसों का उत्पादन करता था। सस्ती बिजली, सस्ते मजदूर, बड़ा प्लांट, सरकारी सब्सिडी की वजह से वह दस रुपये पीस में मास्क बेचने लगा। धीरे धीरे पूरे विश्व में फैक्ट्रियां बंद हो गई। हर कोई झिंगजांग से मास्क और ग्लोव खरीद कर बेचने लगा। अमेरिका में डेविड ने भी एक तरीका निकाला। वो बेचता तो अभी भी डेविड के नाम से ही था, पर वो उत्पादन झिंगजांग की फैक्ट्री से बनवाकर लेने लगा। भारत भी कैसे अछूता रहता। कुछ ट्रेडर, इंपोर्टर चीन से माल लाने लगे और पंद्रह रुपए में हजारों मास्क बेचने लगे। पंद्रह रुपए का मास्क पाँच रुपए में लाकर ड्यूटी बचाते। सख्ती बढ़ी तो ट्रेडर्स ने मंत्रालय में सेटिंग कर मास्क और ग्लोव्स को जरूरी आइटम बता उस पर आयात शुल्क भी खत्म करा लिया। रमेश अग्रवाल तीन साल तक इससे लड़ते रहे। उन्होंने अनेक चैम्बर ऑफ कॉमर्स के माध्यम से, एसोसिएशन के माध्यम से अपनी कहानी सरकारी अधिकारियों तक पहुंचाई, पर हर जगह लाल फीताशाही के चलते उनकी कुछ नहीं सुनी गई। उनके यूनिट का काम देख बैंक ने भी ब्याज की दर बढ़ा दी और उन्हें परेशान करने लगे। उधर सब डिपार्टमेंट को लगता था ये तो उद्योगपति है, बहुत मोटा माल है इसके पास, थोड़ा हमें मिल जाएगा तो क्या घट जाएगा। भरपूर संघर्ष के बाद तीन चार साल में रमेश जी इस सिस्टम से हार गए। उनका बैंक लोन एनपीए हो गया। बैंक ने उनकी संपत्ति फैक्ट्री नीलाम कर दी। लोगों ने आरोप लगाया कि रमेश फ्रॉड है, बैंक के पैसे खा गया, उनकी फैक्ट्री के मजदूर बेरोजगार हो गए। Excise, income tax, sale tax सबने लाखों के मुकदमे रमेश जी पर डाल दिए। रमेश जी का मकान बिक गया। बुरा समय आने पर रिश्तेदारों ने मुंह मोड़ लिया। वो एक छोटी सी दुकान चलाते हुए परिवार के साथ दो कमरों के मकान में जीवन व्यतीत करने लगे। पर ऑनलाइन विदेशी कंपनियों के चलते दुकान की बिक्री भी नगण्य थी।
फिर एक दिन पूरी दुनिया में कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस नाम की महामारी फैली। इसके शुरुआत चीन से हुई। चीन ने मास्क और ग्लव्स के निर्यात पर पाबंदी लगा दी। डेविड की कंपनी हो या भारत के आयातक, सब बिना माल के बैठे थे। चीन की स्थिति संभली तो उसने घटिया मास्क सौ रुपये पीस में बेचने शुरू कर दिए। पूरा विश्व मजबूर था क्योंकि उनके पास कोई विकल्प नहीं था। रमेश एक हाथ में मुकदमों का नोटिस और दूसरे हाथ में अखबार में इस महामारी के बारे में पढ़ आँसू बहाते रहे। आज उनकी छोटी सी फैक्ट्री चालू होती तो शायद वो अपने देश का स्वाभिमान न बिकने देते। दोस्तों, यह एक काल्पनिक कहानी है जिसका जीवित अथवा मृत किसी भी व्यक्ति से कोई संबंध नहीं है। पर ध्यान रखें, जब हम कोई आयातित उत्पाद खरीदते हैं तो रोज अनेक रमेश को मारते हैं। संकल्प लें, अब हम किसी रमेश को नहीं झुकने देंगे। स्वदेशी अपनाएँ, स्वदेशी खाएँ, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you. अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो कनेक्ट रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ। Thank you. जय हिंद, जय भारत।